एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में, जहां रात का समय हमेशा से ही रहस्यमय रहता था। मौसी ने सभी बच्चों को बुलाया और शुरू की भूतिया कहानी। मौसी ने बताया कि उस गांव में एक पुराने हवेली की कहानी है, जिसमें रात के समय आवाज़ें सुनी जाती थीं। वहां कई बार भूतों की चीखें सुनी गई थीं, लेकिन किसी ने वहां जाने की कोशिश नहीं की थी। रात के पहले पहर में, जब हर कोने में अंधकार छा गया था, गांव वाले हवेली के पास जा रहे थे। एक अद्भुत रोशनी के साथ वे एक रहस्यमय दरवाजे के सामने पहुंचे। दरवाजे को खोलते ही उन्हें एक पुराने साधु ने संगीत बजाने के लिए आमंत्रित किया। भूतपूर्व राजा की कहानी, जो वहां बसे थे, सभी को बहुत ही प्रभावित कर रही थी। रात के बीतते हुए सभी गांव वाले ने जाना कि भूतों की चीखें और आवाजें उस राजा की रोमांटिक कहानी से आ रही थीं। मौसी ने सभी को यह सिखाया कि कहानियों में रहस्य होता है, लेकिन वह सच्चाई भी होती है। सबका मन में आए कई सवालों के जवाब देते हुए मौसी ने समझाया कि रात के रहस्यमय समय में भी हमें खुशियों की खोज करनी चाहिए। वह बताई गई कहानी ने सभी को यह सिखाया कि दुनिया में रहस्य होना जरूरी है, लेकिन हमें उसे समझने का प्रयास करना भी महत्वपूर्ण है। रात का समय आ गया और सभी बच्चे खुशी खुशी सो गए। मौसी ने सभी को आशीर्वाद दिया और कहा, रात के रहस्यमय समय में भी हमें खुशियों की कहानी देखनी चाहिए और उन्हें समझने का प्रयास करना चाहिए। गांव वाले ने उस रात को अपनी जिंदगी का एक नया दृष्टिकोण पाया और भूतिया कहानी ने सबको एक साथ बांध दिया।